स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel Study With Dular में। बच्चों, आप देख रहे हैं ये Sher Aur Siyar की कहानी यहाँ पे दिया हुआ है। और आप लोग अक्सर अपने बड़ों से, दादा दादी से कई सारे जानवरों का कहानी सुने होंगे। यहाँ पे उसी तरह का एक कहानी दिया हुआ है। तो आइए हम लोग देखते हैं कौन सा कहानी है ये। यह चैप्टर 6 और चैप्टर का नाम है Sher Aur Siyar. यह क्लास 3 का हिंदी बुक है, उसमें से ये कहानी दिया हुआ है। तो आइए हम लोग इसको पढ़ना शुरू करते हैं। हजारीबाग के वन प्रांतर के एक भाग में सियार का एक जोड़ा रहता था। भोजन के लिए उन्हें हाथ पैर मारना पड़ता था, पर उन्हें आसपास भोजन मिल जाता था, इसलिए वे प्रसन्न रहते थे। कभी-कभी विशेष दौड़ धूप करनी पड़ती थी। एक बार वे भोजन की खोज में कुछ दूर निकल गए। भोजन तो मिल गया, पर पानी नहीं मिला। अब वे पानी के लिए खाक छानने लगे। दूर बढ़ते गए, धूप तेज होती गई, प्यास बढ़ती गई। एक तालाब दिखाई पड़ा। सियार की बाँछें खिल गई। अपनी आवाज़ में अपनी खुशी प्रकट करता सियार सियारनी के साथ तालाब के पास पहुंचा। शेर की मान दिखाई पड़ गई। सियार तो सर्द हो गया। उसकी आवाज़ को सुनकर शेर मान से निकल पड़ा। उसे देखकर इसके रोंगटे खड़े हो गए। वह भागने के लिए रास्ता ढूंढने लगा। तो बतला रहा है कि सियार का एक जोड़ा, एक सियार और एक सियारनी था। अब उन लोगों को आसपास में जंगल में भोजन मिल जाया करता था। कभी-कभी उन्हें विशेष दौड़ धूप करना पड़ता था भोजन के लिए। एक बार क्या हुआ कि उन लोग भोजन की तलाश में काफ़ी दूर निकल गए, भोजन उसे नहीं मिला। और दूर निकलने के बाद भोजन तो मिल गया, लेकिन पानी नहीं मिला। फिर पानी खोजते खोजते उन लोग एक तालाब के पास पहुँचे, काफ़ी दूर चले गए थे। अब जब तालाब दिखाई पड़ा तो काफ़ी खुश हो गए उन लोग और खुशी से उन लोग चिल्लाने लगे। आप लोग सुने होंगे सियार अक्सर चिल्लाते हैं। जो गाँव में रहते होंगे या गाँव के आसपास रहते होंगे वैसे बच्चे ज़रूर जानते होंगे। तो उनकी आवाज़ को सुनकर वहाँ पे एक शेर आ गया। अब शेर को जब सियार ने देखा तो फिर उसकी आवाज़ बंद हो गई और उसके रोंगटे खड़े हो गए। वो भागने के लिए इधर रास्ता ढूंढने लगा। फिर क्या हुआ, सियारनी ने साहस बढ़ाया। सियार से बुद्धि को जगाने के लिए अनुरोध किया, पर सियार झाड़ी में छिपने लगा। उधर शेर दहाड़ता हुआ आ रहा था। सियारनी ने साहस के साथ बुद्धि से काम लेने के लिए अनुरोध किया। सियार की बुद्धि तो हवा हो गई थी। सियारनी ने कहा, मेरे साथ चलो, घबराओ मत, प्यास से प्राण मत दो और बुद्धि से शेर का मुकाबला करो। शेर ने उत्तर दिया, आज तेरी बुद्धि की परीक्षा है, बोलो क्या किया जाए। अब अचानक जब सामने शेर आ गया तो सियार काफ़ी डर गया। अब उससे तो कुछ करते बन नहीं रहा था, लेकिन सियारनी ने हिम्मत दिखाई और उसने कहा कि डरने की कोई बात नहीं, हिम्मत से काम लो। तो फिर आगे क्या होता है, सियारनी ने सियार के कान में कुछ समझाया और दोनों शेर के पास आ पहुंचे। सियार का हृदय धक धक कर रहा था। शेर अपने शिकार को पास आता देख अपने भाई को, अपने भाई की सराहना करने लगा। दहाड़ना भूल गया, उसकी आंखें चमकने लगी।
अब किसी तरह सियार सियारनी हिम्मत करके शेर के पास पहुंच गए, लेकिन सियार का हृदय काफ़ी तेज़ी से धड़क रहा था और शेर उन लोगों को सामने आते देखकर सारा कुछ भूल गया। उसे लगा कि आज तो भोजन प्राप्त होगा ही। सियार को पीछे रखकर सियारनी ने हाथ जोड़कर निवेदन किया, महाराज मैं आपसे कुछ कहने आई हूँ। अब कुछ वहाँ पे उन लोग जान बचाने के लिए इस तरह कोई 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 चाल चल रहा है, तो सियारनी बोल रहे हैं कि महाराज मैं आपसे कुछ विनती करने आई हूँ। शेर ने समझ लिया कि शिकार कब्जे में है, अब ये कहाँ भागेंगे। अतः निश्चिंत भाव से पूछा, तुम्हें क्या कहना है, जल्द कहो। जब शेर तो समझ गया था कि इन लोग तो भागने वाला है नहीं, कि जो बोलना है बोलने दो। तो पूछता है कि बोलो क्या कहना है तुमको। सियारनी बोली, राजा जी आपसे झूठे हाथ मुंह कैसे बात करूं, यदि आज्ञा हो तो हम दोनों हाथ मुंह धो लें। अब उन लोगों ने पानी पीने का रास्ता निकाला कि इस तरह से हम लोग खाना खाए हुए तभी कैसे बात करूं, तो हम लोग थोड़ा हाथ पैर धो के आते हैं। बोला ठीक है। अब राजा क्या बोल रहा है, राजा शेर ने राजा के रोब में अपनी प्रजा को आदेश दिया। अब राजा को घमंड हो गया कि हम तो राजा हैं, इन लोग प्रजा है, चलो इसको अगर छोटी सी आज्ञा मांग रहा है तो चलो दे देते हैं। तो सियारनी सियार को संकेत कर तालाब के किनारे चली गई और उन लोग जो है दोनों तालाब के किनारे चले गए। दोनों दोनों ने खूब पानी पिया, दोनों तृप्त हो गए। तृप्त सियार ने धीरे से पूछा, अब क्या करना है। अब यहाँ तो इन लोगों ने पानी पी लिया, जो करना था कर लिया, अब क्या करना है। सियार को तो दिमाग में कुछ आ नहीं रहा है। सियारनी ने संकेत करते हुए जोर से कहा, महाराज ही निर्णय करेंगे, इसलिए तो उनके पास आई हूँ, चलो उन्हीं के पास। अब वो जोर से कुछ मन में कहानी सोचकर ऐसा बोल रही है कि अब तो महाराज ही जो करेंगे, इस महाराज के पास चलते हैं। शेर तो मस्ती में मक्खियाँ मार रहा था, दोनों पास आ गए तो वह बोल उठा, क्या समस्या है, शीघ्र बताओ, मैं निर्णय दूंगा, मेरे निर्णय को मानना है। शेर बोल रहा है कि अगर कोई दिक्कत है तो बतलाओ, मैं उसको सुलझा दूंगा। सियारनी ने सर झुकाकर कहा, महाराज मेरे आठ बच्चे हैं, मैंने पाल पोस कर बड़ा कर दिया है। अब यह मेरे हिष्ट पुष्ट पांच बच्चों को लेकर अलग रहना चाहता है, मुझे केवल तीन बच्चे देना चाहता है। यह तो माँ के साथ अन्याय है। आपसे विनती है कि मेरे घर चलकर बच्चों को देख न्याय कर दें। अब इस तरह की एक कहानी बना दिया कि ये जो है बच्चों को लेकर आठ बच्चे हैं, उसमें से पांच बच्चों को लेकर अलग रहना चाहता है, तो आप जो है न्याय कर दीजिए कि ऐसा क्यों हो रहा है। शेर ने सोचा कि शिकार की मात्रा बढ़ती जा रही, भाई जग गया है, अब क्या देर। वह उन दोनों के साथ चल पड़ा। शेर सोचा कि इन दोनों को तो खाऊंगा ही और इनके बच्चों को भी खा सकूंगा, तो इसीलिए वह उनके पीछे पीछे चलते गया। सियार की मांद आई, सियार तुरंत अंदर घुस गया। अब सियार तो काफ़ी डरपोक था, इसीलिए वो तुरंत अंदर चला गया। सियारनी चीख उठी, महाराज वह अंदर जाकर अच्छे बच्चों को छांट लेगा, मैं जाकर सबको आपके सामने लाऊं। तो सियारनी चालाकी से बोल रहे हैं कि सियार जो है अच्छे बच्चों को ले लेगा, तो मैं सारे बच्चों को आपके पास ले आता हूँ।
शेर ने दहाड़ कर कहा, हाँ सारे बच्चों को मेरे सामने लाओ, मुझे न्याय करना है। अब शेर को तो अच्छा ये उपाय मिल गया कि किसी तरह से इन लोग और बच्चे भी सामने आ जाए ताकि मैं इन लोगों को खा सकूं। तो शेर ने कहा कि ठीक है, सारे बच्चों को मेरे पास ले आओ। सियारनी मांद के अंदर भीतर चली गई। धीरे से मांद को पत्थर से बंद कर दिया। अब उसका दरवाज़ा जो है अंदर जाने के बाद पत्थर से दरवाज़ा बंद कर देती है। बेचारा शेर बाहर खड़ा रहा। काफ़ी देर तक वो खड़ा रहा। देर होने पर दहाड़ कर कहा, सियारनी बच्चों को लेकर जल्द। जब शेर ने देखा काफ़ी देर हो रहा है तो वह दहाड़ कर सियारनी से कहा कि बच्चों को जल्दी ले आओ। राजा के सामने आपस में मत लड़ो, कि राजा के सामने घर के अंदर जाकर आपस में मत लड़ाई करो। अंदर से सियारनी ने उत्तर दिया। तो सियारनी अंदर से उत्तर दे रही है कि हमने आपस में समझौता कर लिया है, हम साथ रहेंगे, अब आप जा सकते हैं, कष्ट के लिए क्षमा करें। अब अंदर से सियारनी जवाब दे रही है कि हम लोगों ने समझौता कर लिया है, अब आपकी कोई आवश्यकता नहीं है, आप जा सकते हैं। शेर शेर राजा हाथ मलते रह गए, उनकी आंखों के सामने से मोटा आसामी हाथ से निकल गया। अब शेर को बात अब समझ में आई कि क्यों इस तरह का इन लोग चाल चल रहा था। उसको पता चल गया कि वे तो शिकार जो है हाथ से निकल चुके हैं, इसीलिए वो वापस चले गए, हाथ मलते रह गए। और आइए देखते हैं इस चैप्टर में क्या क्वेश्चंस दिया हुआ है। यहाँ पे देख रहे हैं वन नंबर में पढ़ें और समझें, ये शब्दार्थ दिया हुआ है। और यहाँ पे एक पजल दिया हुआ है जिसमें जानवरों के नाम है, कुछ जानवरों के नाम छिपे हुए हैं, इसमें से खोजना है, जैसे कि सियार हो गया और भालू हो गया और इसमें से शेर, शेर हो गया। इस तरह से आप लोग खोज सकते हैं इसमें। और यहाँ पे कई मुहावरे दिए हुए हैं, आप इसको पढ़कर याद कर लेंगे। और क्वेश्चन नंबर फोर में दिए गए शब्दों से एक एक वाक्य बनाएं, इसका वाक्य बनाना है। क्वेश्चन नंबर फाइव में इस चैप्टर का मुख्य क्वेश्चन है, तो आइए मैं आप लोगों को इसका क्वेश्चन का आंसर बना के दिखाता हूँ। यह है चैप्टर सिक्स का क्वेश्चन आंसर। टू नंबर में नीचे दिए गए शब्दों से एक एक वाक्य बनाएं, यहाँ वाक्य बनाने के लिए कहा गया है। जोड़ा, जंगल में एक सियार का जोड़ा रहता था। भोजन, भोजन स्वादिष्ट था। दौड़ धूप, अधिक दौड़ धूप मुश्किल थी। धूप, धूप तेज थी। प्यास, प्यास लगी थी। तालाब, तालाब बड़ा था। आवाज़, आवाज़ सुनाई दे रही थी। मांद, मांद डरावनी थी। रास्ता, रास्ता लंबा था। साहस, साहस टूटा नहीं था। बुद्धि, बुद्धि हवा हो गई। परीक्षा, परीक्षा की घड़ी थी। आंखें, आंखें गीली थी। शिकार, शिकार निकल गया। क्वेश्चन नंबर फाइव में निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दें, जो इस चैप्टर का मुख्य क्वेश्चन है। सियार सियारनी का जोड़ा क्यों प्यासा था? एक बार सियार सियारनी भोजन की तलाश में कुछ दूर निकल गए थे। धूप तेज हो गई थी। भोजन तो मिल गया पर पानी नहीं मिला, इसलिए वे दोनों प्यासे थे। वे पानी पीने कहाँ पहुँचे? वे पानी पीने एक तालाब के पास पहुँचे। वहाँ किससे भेंट हुई? वहाँ जंगल के राजा शेर से भेंट हुई। सियार क्यों डर गया? सियार शेर को देखकर डर गया। सियारनी ने क्या समझाया? सियारनी ने सियार को समझाते हुए कहा कि साहस के साथ बुद्धि से काम लो, प्यास से प्राण मत दो, बुद्धि से शेर का मुकाबला करो। दोनों ने पानी कैसे पी लिया? दोनों ने शेर से झूठे हाथ मुंह धोने का बहाना बनाकर पानी पी लिया।
दोनों शेर से कैसे बचे? साहस और बुद्धि का उपयोग कर दोनों शेर से बच गए। क्या बुद्धि शरीर की ताकत से बड़ी है? हाँ, बुद्धि शरीर की ताकत से बड़ी होती है। यहाँ पर यह चैप्टर पूरी तरह समाप्त हो जाता है। बच्चों, हमारे इस वीडियो से आपको पढ़ाई में थोड़ा भी मदद मिलता है तो हमारे इस वीडियो को एक Like जरूर कीजिए, हमारे इस चैनल को Subscribe कीजिए, अपने दोस्तों और रिश्तेदारों के साथ Share कीजिए। और अगले चैप्टर को पढ़ने के लिए हम लोग अगली वीडियो में चलेंगे। तो आइए हम लोग नेक्स्ट वीडियो में चलते हैं।